अच्छा भाई तो अब आ गया हूं मैं तीसरी मंदिल पर कबुतरों के पास हो आज मेरा जो कबुतर का बच्चा है ना वो वाला उसके बारे में ने कोई अपडेट देनी है उसको एक तो पाउं के मसले हुए तो उसके पाउं काम नहीं कर रहे थे तो उसको ट्रीटमेंट भ उसको जादे मच्छर के काटने से तो उनका इलाज भी आज करते हैं मैं दिखाता हूं वीडियो में रिटेल पहले इने पानी डाल देते हैं इसने बार देते हैं यह बच्चा है इसका इलाज करना आपको बताता हूं अच्छा जी तो ये रहा हमारा कबुतर जिसको वो दाने है और ये रहा उस दानों का इलाज ये है चूना जो पान कि दुकान पर मिलता है पकड़ा और इसको हिसाब किताब इस तरह है के जिस जगा वो दाने हो जाए तो उस जगा आपने में वह चूना लगा देना है थोड़ा थोड़ा करेंगे मैं आपको लगा कर दिखाता हूं अभी तो हसन बेटा इसको यह पकड़ना करा कि अच्छा कि पीछे दिखा कि यह भाई इस तरह के दाने होते हैं देखें यह वह दाने यह एक और इदर कहीं दूसरा भी यह इसको गौर से देखें यह तरह के दाने होते हैं दूसरा है दूसरा भी यह हैं कहीं है एक परो में है यह तो इन पर लगानी है यह चूना ताकि चूना इसको जलाकर हटा देगा और इस तरह इसके दाने ठीक हो जाएंगे ठीक है अब मैं चून लगाता हूँ हसन वीडियो बनाएगा हसन इस तरह लेना है चुना और यह दाना है इसका क्लिक कर गए वो जूम कर देना वो क्लिक कर गए सही दिखे हैं यह दाना है और इसको ऐसे लगाना है यह एक हो गया और यह रहा दूसरा यह दू हो गए वो खुश किसमती से इसके जादा नहीं है सभी से लगा देते हैं थोड़ा मुझे दो दो ही दिख रहे हैं तीसरा अगर है तो यह हलका सा यहां है यह जी यह देखें बस यह हो गया इसका इलाज इसका यही यह अलाज और इससे द्द्राव कुछ नहीं हो हूने से पहले कि वैक्सीन वगड़ है अगर वह थो जाया अपने हथेर दियाद नहीं कीं हो मेरी तरफ तो फिर इसका करते हैं कि ये लाजे के चुने इसकी जगह पर लगा दे जहां जहां काटा ए मच्हर में ने दाने होगा है और यह दाने तो दाने एक-दो दिनगा seduce फोड़ जटेंगे चुने इनने खतम कर देगा कह तो यह इससे कहा और दुआ करेंगे, ठीक हो जाए, इसके तारें वगरा खतम हूँ, यह रहा यह बच्चा, दुआ करेंगे, ठीक हो जाए, यह थी अभी की अपडेट इसकी, इंशाला आगे कोई अपडेट होगी तो इंशाला अगले वीडियो में और अगले व्लॉग में बता हूंगा, झाल झाल